नमस्कार, NewsClick में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हमारे बीच urmilesh जी फिर से हैं और ये आम आदमी पार्टी एक बार जो सुर्खियों में आई है उस पर चर्चा करेंगे हम। urmilesh जी, NewsClick में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो ये पूरी झड़प का मामला सामने आया, आम आदमी पार्टी चीफ मिनिस्टर के घर में जो चीफ सेक्रेटरी हैं वो जाते हैं और ये आरोप लगाते हैं कि उन पर हमला किया गया। पहले तो इससे स्टार्ट करते हैं कि ये आखिर हुआ क्या है, क्योंकि कई सारे वर्जन से कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, दो विधायक भी अरेस्ट किए जा चुके हैं, तो आखिर हुआ क्या था?
देखिए, मैं समझता हूँ कि आ, जिस वक्त ये घटना घटी रात को, आ, इस पर भी आम आदमी पार्टी का कुछ कहना है, सीएस साहब का कुछ कहना है। आम आदमी पार्टी कहती है कि मीटिंग पहले बुलाई गई थी, वो लेट आए। अब आ, उनका कहना है कि नहीं, हम तो जो हमको खबर मिली उसके हिसाब से हम गए। ये भी बड़ा आश्चर्यजनक है कि अगर कोई आपातकालीन स्थिति नहीं थी तो मीटिंग 12 बजे क्यों बुलाई गई या 9 बजे रात को ही क्यों बुलाई गई, घर पे ही क्यों बुलाई गई, ये बहुत सारे सवाल हैं। अब सवाल यह है कि जो घटना एक्चुअल घटी, अगर वायलेंस हुआ या मैन हैंडलिंग हुई या केवल गाली गलौज हुआ, जो भी हुआ कोई नहीं जानता, सिर्फ वही लोग जानते हैं जो इसमें पक्ष या प्रतिपक्ष हैं। यानी चीफ सेक्रेटरी जानते हैं कि क्या हुआ, विधायक जानते हैं, केजरीवाल साहब जानते हैं, और एक वीके जैन साहब जो उनके एडवाइज़र थे, जो पहले कुछ उन्होंने बयान दिया था इस घटना के बारे में और बाद में कुछ बदल गए। तो हमारा ये कहना है कि as a media person, as a journalist, मेरा ये कहना है कि जब तक एक इसके बारे में एक वाकई एक पारदर्शी जांच, हाई लेवल जांच जब तक नहीं होती, जब तक पड़ताल सा का कोई रिजल्ट नहीं आता, तब तक मेरे जैसे आदमी के लिए या किसी भी जर्नलिस्ट के लिए यकीन के साथ कहना कि एग्जैक्टली यही हुआ, ये बहुत मुश्किल है। दूसरी बात कि इस पर मेडिकल रिपोर्ट वगैरह की बात है, तो देखिए वो तो मेडिकल रिपोर्ट तो हम जानते हैं कि हम ये नहीं कह रहे हैं कि कोई मैनेज किया गया होगा या नहीं किया होगा, जो भी हुआ हो, I think ये सभी चीज़ें पड़ताल का विषय हैं। तो वो मुद्दा अब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि वहाँ एक्चुअल क्या हुआ। ये ज़रूर है कि कुछ तो हुआ जिसकी वजह से ये सारा, लेकिन कितना हुआ, कैसे हुआ, ये कहना बहुत कठिन है।
तो मुद्दे जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि घटना हुई हुई उसके बाद जो प्रतिक्रिया देखने को मिली है, लगातार चीफ मिनिस्टर के घर पे पुलिस जा रही है, रेड मार रही है, उसके बाद मीडिया जिस तरीके से दिखा रही है, रिपब्लिक टीवी ने तो तुरंत ही Arvind Kejriwal का इस्तीफा मांगना शुरू कर दिया। ये क्या दर्शा रहा है? क्योंकि लगातार जो भाजपा की सरकार केंद्र में है, एलजी और आम आदमी पार्टी और ब्यूरोक्रेसी के बीच जो ये जो ये टसल है वो लगातार बरकरार है, दर्शा क्या रहा है आखिर?
देखिए, आम आदमी पार्टी की जो राजनीति है, मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे, एक कमेंटेटर के तौर पे उसका आलोचक रहा हूँ। उस दौर में भी जब आम आदमी पार्टी के लिए टेलीविज़न चैनलों पर दुंदुभी बज रही थी, जैसे आज शाम को हर शाम एक ही आदमी, एक ही दल, एक ही सोच के लोगों की दुंदुभी बजती है, भजन मंडली जिसको बहुत लोग बोलते हैं, वैसे ही कुछ दिन ऐसे थे दिल्ली में या देश में, रामलीला ग्राउंड का हो या जंतर मंतर का हो, कि ऐसा लगता था कि कोई नई क्रांति हो गई है और एक नए राष्ट्रपिता आ गए हैं। ये सब उन उस दौर में भी मैं इनकी राजनीति के, इनके तौर तरीके की मैं खुल के आलोचना करता था।
तो मैं ये कह सकता हूँ कि आज की तारीख में जो मैं कह रहा हूँ वो किसी आ, आ, इस पार्टी को लेकर किसी भ्रम में नहीं कह रहा हूँ। मेरा ये मानना है कि आम आदमी पार्टी कुल मिलाकर एक अजीब किस्म के लोगों की पार्टी है जिसमें तरह तरह के लोग हैं, तरह तरह की धाराएं हैं, उसमें तरक्की पसंद लोग हैं, उसमें बेहद कंजर्वेटिव लोग हैं, उसमें कंफ्यूज लोग हैं, उसमें कुछ सार्थक और समझदार सोच वाले लोग भी हैं। ये जो मसला उठा है, असल बात यही है कि देखिए ऐन ऐसे मौके पर उठा है ये मसला जब पूरे देश में प्रधानमंत्री मोदी और उनकी सरकार की जो आर्थिक नीतियां हैं, जो उनका करप्शन ख़त्म करने का दावा है, जो उनकी ट्रांसपेरेंसी की बात है, ये सब उसका एक तरह से पूरे आ, पूरे देश में उसका मजाक उड़ रहा था। वो कहते थे कि न खाऊंगा न खाने दूंगा, लेकिन यहाँ तो आ, लेके भाग गए बैंक का पैसा आम जनता का। तो नीरव मोदी और मेहुल चौकसी का मसला जब पूरे देश में, और उसके बहाने पूरे एनपीए का मसला कि कितने लोग भागे हैं इस देश से, आखिर कितनी रकम गई है हमारे सार्वजनिक बैंकों की, साथ में नोटबंदी का इससे क्या कनेक्ट है, जिस नोटबंदी को वो कह रहे थे कि अर्थव्यवस्था की मजबूती के लिए हम कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि इतना बड़ा इशू बन गया था कि मीडिया भी मजबूर हो गया था, मेन स्ट्रीम मीडिया जो रोज़ भजन मंडली बनता था शाम को, कि वो इस इशू को, इस पर बोले, इस पर बात कहे कि कहाँ क्या हो रहा है। पूरे देश में तीन दिन चार दिन ऐसा लगा कि मोदी सरकार की स्थिति बहुत ख़राब हो रही है, आम पब्लिक में जो डिस्कोर्स सामने जा रहा है, जो तथ्य जा रहे हैं, अचानक उसी बीच में ये मसला एक तूफान की तरह खड़ा कर दिया जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कप में तूफान खड़ा किया गया, लेकिन वाकई ऐसा लगा कि ये घड़े में तूफान खड़ा किया गया है। इतना बड़ा इशू नहीं है कि सारे टेलीविज़न चैनल मेहुल चौकसी और नीरव मोदी और सारे बैंक घोटाले को छोड़ करके और सिर्फ और सिर्फ उसी पर बहस कराने जा रहे हैं और पूरे देश की जनता को यही संदेश दे रहे हैं कि दिल्ली की जो केंद्र शासित राज्य है, और वो भी पुडुचेरी की तरह भी नहीं है या और सारे बहुत सारे केंद्र शासित राज्यों की तरह नहीं है, जिस सरकार के पास कोई खास अधिकार भी नहीं है, वहाँ इतना बड़ा इशू खड़ा कर दिया गया है कि पूरे देश का। तो मुझे लगता है कि इसके पीछे कहीं ना कहीं कोई योजना दिखती है। अब आप एक बात देखिए कि आईएएस अधिकारी इस कदर प्रोटेस्ट करते हैं जैसा प्रोटेस्ट आज तक कहीं देखा नहीं गया। वो कहते हैं कि हम न काम करेंगे, हम सहयोग नहीं करेंगे, हम कहीं नहीं जाएंगे, कोई मीटिंग बुलाएगा तो नहीं जाएंगे। वो जुलूस निकालते हैं, प्रतिरोध करते हैं, आई मीन तरह तरह के। तो भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों के साथ इस देश में अनेक जगहों पर दुर्व्यवहार हुए हैं, घटनाएं घटी हैं, यहाँ तक कि बिहार में तो हत्या भी हुई है सर्विंग कलेक्टर की, लेकिन ऐसा प्रोटेस्ट मैंने कहीं नहीं देखा जिस तरह दिल्ली सचिवालय के अधिकारियों ने प्रोटेस्ट किया।
अच्छा, ये जो मीटिंग बुलाई गई थी, अगर उसके एजेंडे को देखा जाए तो पहला एजेंडा था कि ढाई लाख लोगों का आधार कनेक्शन नहीं होने के कारण जो उनको सुविधाएं हैं वो नहीं मिल पा रही थी। ऐसे कई सारे मुद्दे हैं जिसमें जिनको लेके आम आदमी पार्टी की सरकार और ब्यूरोक्रेसी और साथ ही साथ लेफ्टिनेंट गवर्नर के बीच लगातार जो ये अनबन है बनी रही है।
जो ये फुल स्टेटहुड का डिमांड रहा है, आम आदमी पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में इसको एक हम्म। मुद्दा बनाया था, उस पर वो कहीं कहीं भी उन्होंने कोई कदम नहीं उठाया है। आखिर इसका सोल्यूशन क्या है? क्योंकि ये जो लगातार टसल जो है ये लगातार बनी ही हुई है और जनता के जो मुद्दे हैं, चाहे मोहल्ला क्लिनिक को पास करने में सालों लगा दिए, कई सारे ऐसी स्कीम्स हैं जिन्हें आगे बढ़ बढ़ने ही नहीं दिया, उन्हें वापस भेज दी गई फाइलें, तो सोल्यूशन क्या है आखिर?
देखिए, मेरा ये मानना है कि दिल्ली का जो मसला है बुनियादी तौर पे जो जो सारा ये झगड़ा, सारा बवाल, सारी जो कंट्रोवर्सी है, ये इनके पीछे, इनके मूल में बुनियादी जो मसला है वो वाकई है स्टेट का को डिफाइन करना कि आखिर ये अगर केंद्र शासित राज्य रहता भी है तो उसके निर्वाचित सरकार को क्या-क्या अधिकार होने चाहिए। अब जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि साहब शीला दीक्षित जी भी पंद्रह साल सरकार में थीं, लेकिन उनके समय तो ये झगड़ा नहीं होता था, इसका मतलब ये झगड़ालू है केजरीवाल और यही सारे चीज़ों के लिए जिम्मेदार है। केजरीवाल साहब की एक इमेज भी बन गई है इस तरह की झगड़ालू की, तो वो अपनी जगह हो सकता है। लेकिन आपको मैं बताऊं कि पाँच साल, पंद्रह साल में वाजपेयी सरकार जो थी, वाजपेयी सरकार आज की मोदी सरकार जैसी नहीं थी, जबकि दोनों एक ही पार्टी की सरकारें थीं। संघ द्वारा ही दोनों को एक तरह से वरदहस्त प्राप्त था, लेकिन फिर भी वाजपेयी सरकार को प्रचंड बहुमत नहीं प्राप्त था। वो निर्भर थी बहुत सारी दूसरी पार्टियों पर, और जो पार्टियां संघ परिवार की पार्टियां नहीं हैं या उनकी छत्र छाया में नहीं हैं। तो कुल मिलाकर एक गठबंधन सरकार थी जिसका जो सर्वोच्च नेता था वो नेहरू युग का जनसंघी था, ठीक है। तो एक फ़र्क था। नरेंद्र मोदी जी हर, ठीक है, एक ही पार्टी के हैं, लेकिन वाजपेयी और मोदी में भी एक फ़र्क एक जर्नलिस्ट के तौर पे कम से कम मैं देखता हूँ। तो अब मेरा ये कहना है कि उन्होंने शीला दीक्षित के साथ उदारता बरती, शीला दीक्षित भी उनको आदर करती थी। बाद में मनमोहन सिंह की सरकार दस साल रही, जो उनकी अपनी पार्टी की सरकार रही। इसके अलावा सर्विसेज का जो पूरा का पूरा सेक्टर है वो शीला दीक्षित जी के साथ था, लेकिन यहाँ पर 2015 में सरकार जब आई थी उसके बाद ही होम मिनिस्ट्री ने बाकायदे कहा कि अब आप सर्विसेज भी नहीं देखेंगे, तो सर्विसेज नहीं देखेंगे, इसको इन्होंने चैलेंज किया। फिर कोर्ट में मामला गया, कोर्ट ने भी मुहर लगा दी कि यस एमएचए का जो नोटिफिकेशन है वो सही है, तो इनके पास सर्विसेज भी नहीं है। यानी केंद्र द्वारा मनोनीत एक व्यक्ति जिसका नाम लेफ्टिनेंट गवर्नर है, उसके पास दिल्ली की समूची जनता द्वारा निर्वाचित सरकार, चाहे वो केजरीवाल की सरकार हो, चाहे वो किसी की सरकार हो, कल विजय गोयल की सरकार आ जाए, उस निर्वाचित सरकार से भी ज़्यादा बेशुमार अधिकार एक ऐसे व्यक्ति के पास हैं जो मनोनीत है, जो प्रधानमंत्री गृह मंत्री की इच्छा द्वारा बनाया जाता है। तो ये डेमोक्रेसी आखिर ये है क्या? मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा डेमोक्रेसी की अवहेलना, अपमान, मैं केजरीवाल को थोड़ी देर के लिए बिल्कुल चाहता हूं कि मेरे दर्शक या श्रोता इस बात को भूल जाएं कि कौन मुख्यमंत्री, लेकिन कैसे हो सकता है कि सारी जनता जिस सरकार को चुनती है और इतने प्रचंड बहुमत से भी जीतती चुनती है, और उसके पास कोई अधिकार नहीं रहेंगे और एक व्यक्ति जो रिटायर्ड कोई अधिकारी है और वो मनोनीत है, उसके पास अधिकार रहेंगे। उनके पुलिस जो है पहले से ही केंद्र के पास है, विजिलेंस जो है वो भी दिल्ली सरकार से छीन लिया गया है। इसके अलावा बिजली, पानी से लेकर के एजुकेशन, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जो ले दे करके पूरी तरह केजरीवाल सरकार के पास हो या दिल्ली सरकार के पास हो, पूरी तरह। कुल मिलाकर जिस क्षेत्र में भी दिल्ली सरकार का अभी भी मानते हैं कि दखल है, उसमें भी अंतिम निर्णय जो है वो एलजी के पास है। तो मुझे लगता है कि बुनियादी जो सवाल यही है कि कैसे केंद्र शासित राज्य में निर्वाचित सरकार को डेमोक्रेटिक ढंग से काम करने के अधिकार दिए जाए।
urmilesh जी, एक ये भी सवाल उठता है कि अगर आम आदमी पार्टी की पॉलिटिक्स को देखा जाए तो उसमें भी कहीं ना कहीं कुछ बचकानापन देखने को मिल रहा है। कुछ काम किया है आपने हेल्थ के सेक्टर में, एजुकेशन के सेक्टर में, पर उसको सामने लाने के बजाय आप एज अ ऑपोजिशन दिल्ली के अंदर आप काम कर रहे हैं, not as a ruling government. इसके बारे में क्या कहना है आपका?
नहीं, देखिए, मैं आम आदमी पार्टी का बचकानापन या उसकी सरकार का जो आ, की में जो प्रौढ़ता का भाव है उससे बिल्कुल मैं सहमत हूँ। वो बहुत सारी चीज़ें बचकानापन दिखाते हैं और कई बार लोकतांत्रिक पारदर्शिता भी नहीं दिखती उनमें। अभी जैसे हाल में तीन राज्यसभा की सीटें खाली हुई, उनके पास बेहतरीन मौका था कि सबसे अच्छे लोगों को वो वहाँ भेजें, जिससे कि उनकी एक वैचारिक बुलंदी सामने आवे राज्यसभा में। उन्होंने एक आदमी संजय सिंह को चुना जो उनके अपनी पॉलिटिकल जो उनके एलिमेंट हैं, राजनीतिक व्यक्ति हैं, और अच्छा अच्छा फैसला था। लेकिन उन्होंने दो ऐसे लोगों को चुना जिनका राजनीतिक आंदोलन से आम आदमी पार्टी के कोई रिश्ता नहीं। एक आदमी कांग्रेस पार्टी से लिया जो कल तक कांग्रेस पार्टी के साथ था, दूसरा आदमी एक बहुत बड़े चार्टर अकाउंटेंट हैं जिनके BJP नेताओं से भी गहरे गहरे संबंध हैं, जिनके आम आदमी पार्टी किसी के भी साथ he is a good professional, हम उनके खिलाफ नहीं हैं, लेकिन मेरा कहना है कि आपने एक मौका गंवाया। तो ये बताता है कि उनके अंदर राजनीतिक ढंग की जो सोच है और जो लोकतांत्रिक जो ढांचा है उस पार्टी का, वो बहुत ही कमज़ोर है। और इसके अलावा एक और चीज़ मैं जोड़ दूँ कि देखिए, लेकिन दूसरा जो पक्ष उनका है कि उन्होंने एजुकेशन के क्षेत्र में और हेल्थ के क्षेत्र में दूसरी कई सरकारों से बेहतर काम किया है, और वो अगर उनको फुल अधिकार होता या पूरी शक्ति होती तो शायद उसको और एक्सपेंड करते, लेकिन वो क, उनको करने नहीं दिया गया। तो उनकी कुछ अच्छाइयाँ भी हैं, लेकिन ये ज़रूर मैं कहूँगा कि ये कहीं ना कहीं एक स्किल की भी कमी है उनके अंदर, और वो कई बार मोबिलाइजेशन जो एक विपक्ष का होना चाहिए, एक व्यापक विपक्षी मोबिलाइजेशन, उसमें भी वो चूकते हैं। ऐसा लगता है कि वो सारी दुनिया को ख़राब समझते हैं या करप्ट समझते हैं सिर्फ अपने को, जबकि ये है नहीं। एक व्यापक जो एकता या गोलबंदी की ज़रूरत है इस समय देश में, निरंकुश और अर्ध आप कह लीजिए फासिस्ट या फासिस्ट जो भी फोर्सेज हैं उनके खिलाफ, वो कहीं ना कहीं उनमें लैक करता है।
साथ ही साथ अगर हम ये देखें जिस तरीके से Arvind Kejriwal के घर पे रेड हुआ, ऑफिसेस पे रेड हुआ, ये एक ऑपोजिशन को दबाने की भी लगातार कोशिश जो है भाजपा सरकार द्वारा ये जारी है। तो राजनीतिक राजनीतिक दिशा क्या है देश की और किस तरह ये देश बढ़ रहा है? क्योंकि अगर ऑपोजिशन नहीं होगा तो रूलिंग गवर्नमेंट के ऊपर कोई चेक और बैलेंसेस नहीं होंगे।
बिल्कुल, और मोदी सरकार जो है पिछले अगर पौने चार सालों में आप देख लीजिए तो ये उसकी एक कंसिस्टेंट पॉलिसी रही है, एक उसमें निरंतरता है उसकी नीति में कि वो किसी भी तरह के विरोध को बर्दाश्त नहीं करती। आप पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात कर रहे हैं, इंडिविजुअल लोगों के भी विरोध को वो जिस तरह से उसका उसका सफाया या उसको दबाना ये होता है, ये कई राज्यों में दिखा जा चुका है। मैं केवल सरकार की बात नहीं कहूँगा, सरकार के पीछे जो शक्तियाँ हैं, खासकर मैं खुल करके संघ का नाम लेता हूँ या संघ के जो बहुत सारे संगठन हैं जिनका न कोई नाम जानता है न कोई काम जानता है, बस उनके करतूतें कई बार सामने आती हैं। आप देखिए हमारे देश में अनेक ऐसे बुद्धिजीवी हैं जो पता नहीं किन किन लोगों के हाथों आई मीन वो अपनी ज़िंदगी खो बैठे। लोग कहते हैं कि राइट विंग एलिमेंट्स हैं, कौन हैं ये तो हम अभी नहीं बता सकते क्योंकि हमारे पास कोई साक्ष्य नहीं है, लेकिन यकीनन जो वहाँ की इंटेलिजेंस एजेंसी हैं, प्रशासनिक जो जो एजेंसियाँ हैं, वो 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 चिन्ह चिन्हित करती हैं कि किधर सुई, शक की सुई किधर है। दूसरी बात कि जैसे मीडिया में ही देख लीजिए, मीडिया को जिस तरह से एक तरह से उस पर उस पर आतंक बरपाया गया है कि अगर कोई सही बोलने या सच बोलने की कोशिश भी करेगा तो उसको बहुत लोगों को नौकरियों से हाथ धोना पड़ा है। हाल के वर्षों में, हाल के दिनों में, पिछले मैं तीन साल का बता सकता हूँ कि देश के बड़े अखबारों के संपादक तक हट गए या हटा हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। मैगजीनों और अखबारों से स्टोरीज़ जो हैं विड्रॉ कर ली गई, वेबसाइट से उत, उतारी गई स्टोरीज़। अनेक ऐसे उदाहरण हैं, एक नहीं अनेक हैं। तो मेरा कहना है कि इस सरकार की ये जो मंशा है कि विपक्ष नहीं बल्कि प्रतिरोध की हर आवाज़ को कुचल दिया जाए, सिर्फ राजनीतिक विपक्ष नहीं, बौद्धिक विपक्ष, सिनेमा में, कला में, संस्कृति में, किसी भी क्षेत्र में ये नहीं चाहते कि विविधता भारत की सुरक्षित रहे। तो ये एक बहुत खतरनाक पहलू है इस सरकार का।
शुक्रिया urmilesh जी अपना समय देने के लिए और आगे ऐसे कई मुद्दों पे हम आपसे लगातार चर्चा करेंगे। धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।